तो दोस्तो टेक्नो ने लांच कर दिया अपना नया स्मार्टफोन जिसका नाम में टेक्नो पॉन नियो 5G फोन जहां दोस्तो बहुत ही बहतरीन फोन होने वाला है अगर आपका बज़ेट रेंट 15,000 तक में है तो हेलो दोस्तो मेरा नाम सगर है सुबख दे आपका मेरे यूट्टूब चैनल टेटनीकल उराकसिक्स में तो दोस्तो आज में बात करने वाला हूँ टेक्नो फोन के बाई में पर पूरी स्मार्पून चाहते हैं, टेक्नो पोवर नियो 5G में मीडिया टेक के डाइमुंसिटी 810 प्रोसेसर आपको मिलेगा, फोन में 120 हेस्ट रिफ्रेस्ट वाला डिस्प्ले आपको मिलेगा, और साथ में 4ZP लेम सपोर्ट भी दिया गया है, 50 मेगा पिक्सल कैमरा प्रेक्री आपको मिल जाएगी, अब जानते हैं दोस्तों इसके प्राइस रेंज के बारे में, इसमें आपको 4ZP प्लस 128ZP स्टोरेज विरियंट आपको मिल जाएगा, जिसका प्राइस 15,499 रुपे यानि की 15,499 रुपे होने वाला है, टेक्नो पोवर की प्री बुकिंग 26 सितंबर 2022 से सुरू हो जाएगी, कलर विरियंट में आपको Speed Blue और Sapphire Black कलर आप्शन में आपको ये फोन मिल जाएगा, अब जानते हैं दोस्तों इसके स्पैसिफिकेशन के बारे में, जी हाँ दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया है या एक 5G स्मार्टपून ने, ये Mediatek Dim NCT 810 processor दिया है, जो performance के मामले में best होने वाला है, फोन में आपको 6.1 इंच का Full HD Plus LED डिस्प्ले आपको मिल जाएगा, जो 120Hz refresh rate में 240Hz के touch spelling rate के साथ आता है, इसमें आपको punch hole notch में 8MP का selfie camera आपको मिल जाएगा, ये phone Android 12 पर चलने वाला और ये HIOS 8.6 की layer है, फोन में दोस्तों 14MP का AI dual rear camera setup है, और ये कई सारे features और LED flash से less है, इसमें आपको 6000 mh की battery मिल जाएगी, जैसा कि मैंने आपको बताया है, जो 18W fast charging को support करता है, और दोस्तों इसमें आपको type support charging मिलेगा, और 108 CP internal storage के साथ ये phone SD card के जरिए storage बढ़ाने का option भी users को देता है, इसके साथ इसमें stereo speaker का setup भ साइड में आपको mountain fingerprint भी इसमें दिया गया है, तो दोस्तों आपको एक बार rapid detail is phone के बारे में बता देता हूँ, display आपको 6.80 inch, processor mediatek dimensity 810, front camera में आपको 50MP मिल जाएगा, frame आपको 4 dp मिल जाएगा, storage 128 dp मिल जाएगा, battery आपको 6000 mh की मिल जाएगी, OS android version पे ये चलेगा, resolution आप 1080 का मिल जाएगा, तो दोस्तों मेरे हिसाब से ये best feature वाला budget range phone होने वाला है, अगर आपका भी budget range 15,000 रुपए है, तो आप इस phone की तरफ जा सकती, तो दोस्तों आज जो मैंने आपको technopon New York 5G के बारे में जान कर दी, I hope आपको जान करी अच्छी लगी होगी, अगर आपको जान करी अच्छी लगी होते, चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और साथ में comment में मुझे जरूर बता रहा कि आपको मिल आज की वीडियो कैसी लगी, चलता हूं दोस्तों मिलता हूं next वीडियो में, इसी तरफ से technology और gadget से related वीडियो में लाता रहूंगा, तब तक के लिए गुर्वाय जै हिंग जै भारत!